Hello guys, welcome to my channel. आज है इस सीरीज़ का फर्स्ट वीडियो। इसमें मैं करने क्या वाला हूँ आगे चल के बताता हूँ। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ हम जो इसमें सीखने वाले हैं वो है विशाल्स वर्ब फार्मूला। मेरे क्या तरीके हैं वर्ब्स को याद करने के, जो भी सारी की सारी फॉर्म्स आती हैं, जिशो, मास, नाई, ते, ता, प्लेन फॉर्म्स, सब इस सीरीज में कवर करने वाला हूं। आपको बहुत ही मज़ा आने वाला है। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कि ये वर्ब्स के ग्रुप्स तीन होते हैं, आपको पता ही है, ठीक। हाँ, एक बात मैं आपको बता दूं, ये जो तरीका है ये मेरा अपना तरीका है, बिल्कुल डिफरेंट है। आपको इसको पढ़ने के बाद कोई डाउट नहीं होगा। आपकी जैसे प्रॉब्लम्स होती हैं कि मुझे पता नहीं चल रहा ये वर्ब कौन से ग्रुप में है, मैं इसको ते फॉर्म कैसे बनाऊं, ता फॉर्म कैसे बनाऊं, रूल्स वगैरह कौन कौन से हैं, और बहुत सारी एक्सेप्शंस आती हैं। ये एक्सेप्शन आपकी सारी की सारी ख़त्म हो जाएंगी अगर आपने ये तरीका यूज़ कर लिया। मैं अपनी क्लास में यही एक फार्मूला यूज़ करके पढ़ाता हूँ जो है विशाल्स वर्ब फार्मूला। ये मेरे अपने बनाए हुए फार्मूले हैं। I think आपने कभी ऐसी चीज़ देखी भी नहीं होगी। और अगर आपको नए तरीके से वर्ब्स को जानना है तो इस वीडियो को ज़रूर देखना, पूरा देखना। एंड हो सकता है जो कि पहले बहुत पढ़े लिखे हैं, मेरे से बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे हैं, उनको ये चीज़ जचे ना, बट हाँ ठीक है, चेंज है तो चेंज है, मज़े करो, कोई नई चीज़ सीखने को मिलेगी। मैंने भी अलग अलग तरीके से सीखा था, बट ये तरीका मैंने अपने लिए निकाला और मैं अपने स्टूडेंट्स को इसी तरीके से बताता हूँ। ओके, चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले verbs group one, group two, group three होती हैं, ये सभी को पता है। ओके, सो इससे पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि आपको वर्ब्स याद कैसे करनी है। हाँ, पहले याद करने का तरीका तो सीखो, बाद में बताते हैं कि हाँ कौन से ग्रुप में कौन सी वर्ब आती है। तो मेरा जो तरीका है याद करने का वो ये है, ऐसे याद करना है आपको। यहाँ पे देखो, मैंने लेफ्ट साइड पे लिख रखा है और राइट साइड पे ये लिख रखा है। इसको क्या क्या कहते हैं ये बाद में, पहले एक बार रीड करना, मेरे पीछे रिपीट करना, ठीक है। अगर आपको आता भी है तब भी एक बार रिपीट करना, ठीक। सबसे पहले हमने लिखा है नोमू नोमीमास, नोमू नोमीमास। नेक्स्ट हानासु हानाशिमास, हानासु हानाशिमास। नेक्स्ट खाएरु खाएरिमास, खाएरु खाएरिमास। नेक्स्ट ओयोगु ओयोगिमास, ओयोगु ओयोगिमास। नेक्स्ट आगेरु आगेमास, आगेरु आगेमास। नेक्स्ट ओशिएरु ओशिएमास, ओशिएरु ओशिएमास। नेक्स्ट देरू देमास, देरू देमास। लास्ट सुरु शिमास, सुरु शिमास। तो आपने देखा कि हमने कैसे verbs याद करनी है। लेफ्ट साइड पे जो लिखा हुआ है सभी को पता ही होगा, डिक्शनरी फॉर्म बोलते हैं इसको, जीशो, जीशो फॉर्म। एंड जो राइट साइड पे लिखा है इसको मास फॉर्म बोलते हैं। पहचान क्या है, मास फॉर्म मास के साथ एंड होती है तो उसको मास फॉर्म बोल देते हैं, ठीक है। जीशो फॉर्म आपको याद करनी रहेगी। ओके, सो आपको नेक्स्ट टाइम जब भी वर्ब याद करनी है तो आपको ऐसे याद करनी है, नोमु नोमी मास, हनासु हनाशी मास, दोनों को इकट्ठा। आपने कई सारी बुक्स में पढ़ा होगा कि वहाँ पे सिर्फ मास फॉर्म लिखी होती है, जैसे मिन्ना नो निहोंगो की अगर वोकैबुलरी की बुक देखो तो उसमें मास फॉर्म लिखी होती है, नोमी मास, हनाशी मास, खायरी मास, ओयोगी मास, आगे मास, ओशे मास, दे मास एंड she mass, like that. But अगर किसी और इंस्टीट्यूट की बुक देखो, कहीं और किसी ने बना रखी हो, तो उन्होंने क्या लिखा होता है, कहीं में जीशो फॉर्म दी होती है, जैसे नोमू, हनासु, खायरू, ओयोगु, आगेरू, ओशेरू, देरू, सुरु। सो मेरी जो अपनी बनाई हुई बुक है उसमें ये दोनों इकट्ठे एक ही टाइम पे आपको मिल जाएंगे। ऐसा करना क्यों है? क्यों नहीं मैं सिर्फ मास फॉर्म ही याद कर लूं, बाद में नोमू वगैरह याद करते रहेंगे, जीशो फॉर्म बनाते रहेंगे? नहीं, बहुत बड़ी मिस्टेक करोगे और सारी ज़िंदगी कंफ्यूज रहोगे कि यार मैं इस वर्ब को ते फॉर्म कैसे बनाऊं, इतने सारे रूल आगे, पहले तो ये नहीं पता चलेगा कि ये ग्रुप किस में है, पहले में है, दूसरे में है, तीसरे में है। रूल तो बाद की बात है, रूल तो तभी लगेंगे जब ग्रुप पता हो। तो ये फॉर्मूला जो VVF मैंने बनाया हुआ है इसको कॉपी पेस्ट करने का ट्राई करो, एक बार देखना, शुरू शुरू में मुश्किल लगेगा बट इतना ज़्यादा फ़ायदा आएगा कि आपको कभी ज़िंदगी में verbs पे दिक्कत नहीं आएगी, ये मैं गारंटी देता हूँ। N2 N1 तक भी आपको दिक्कत नहीं आने वाली, कोई भी वर्ब हो आप आराम से उसको सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। सो ये था मेरा एक तरीका छोटा सा कि आपको जीशो फॉर्म और मास फॉर्म को इकट्ठे ही याद करना है। क्यों याद करना है, नेक्स्ट वीडियो में भी मैं इसको प्रूफ करूंगा कि ये सबसे बेस्ट मेथड है verbs को याद करने का। जब मैं आपको वर्ब के ग्रुप्स बताऊंगा, ये ग्रुप 1 2 3 है, इतना इजी हो जाएगा कि आप भूलोगे नहीं कभी भी। ओके, सो मैं आपको एक लिस्ट देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे कुछ verbs लिखी हुई है, ये वाली और ये वाली। अब आपका क्या काम है, इन verbs को अपनी कॉपी पे लिखना है, ठीक। मैंने आपको ये verbs दे दी, लिखी हुई है। एक साइड पे आपको यहाँ पे जीशो फॉर्म मिल जाएगी, दूसरी साइड पे आपको यहाँ पे मास फॉर्म मिल जाएगी। आपको इसी तरीके से लिखना है जैसे कि और कोई वर्ब होगी। फॉर एग्जाम्पल कोई और वर्ब ले लेते हैं, ओरीरू, एरो बना के और मास लिखना है आपको, लाइक दैट, ठीक, जैसे मैंने लिखा इसी फॉर्मेट में लिखनी है, अकेली मास फॉर्म नहीं लिखनी है, अकेली जिशो फॉर्म भी नहीं लिखनी है, कंबाइंड लिखने हैं, ठीक है। ओके, आपका होमवर्क क्या है? देखो होमवर्क भी मिलेगा, अगर पढ़ रहे हो तो ये तो करना पड़ेगा, और ये होमवर्क आपको नेक्स्ट वीडियोस में काम आएगा, इसलिए करते रहो। इसी सा होमवर्क है, आपको दस मिनट नहीं लगेंगे। क्या करना है आपको, ट्वेंटी verbs लेनी है, कोई भी ग्रुप की हो, उनको जिशो और मास फॉर्म के पेयर्स में लिखना है पेज पे, ठीक है। मुझे इंस्टाग्राम पे टैग करो, मैं चेक करूंगा, मैं शेयर भी करूंगा। ओके, सो इस तरीके से आप ये कर सकते हो। चलो हमने इस छोटे से वीडियो में क्या सीखा एक बार कि कैसे लर्न करनी है आपको, जिशो फॉर्म मास फॉर्म के साथ लर्न करनी है, बार बार रिपीट करके लर्न करना है जब तक वो याद नहीं हो जाती है, ठीक है। इनको ग्रुप में याद करने का क्या फ़ायदा है ये अगले वीडियोस में आपको बहुत ही अच्छे तरीके से पता चल जाएगा। आई होप आपको ये छोटा सा एक वीडियो मेरा पसंद आया होगा। और बहुत सारे हैं, देखो यहाँ पे मैंने लिखा भी हुआ है, जो सेकंड वीडियो आने वाला है वो आने वाला है आपके ग्रुप्स पे, ठीक है। उसके बाद हम ते फॉर्म भी बनाएंगे, हम ता फॉर्म भी बनाएंगे, नाई भी बनाएंगे, जिसमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है प्लेन फॉर्म और पोलाइट फॉर्म जो होती है, ठीक है, जिसको आप रू फॉर्म भी बोलते रहते हो, ठीक है, रू फॉर्म भी बोलते हो, जीशो फॉर्म को ही रू फॉर्म बोलते हैं बेसिकली। बट अभी आपको क्या है, प्रोफेशनली याद करनी है चीज़ें, कैसे, जैसे मैंने बताया डिक्शनरी फॉर्म भी नहीं बोलना है आपको, आपको जीशो फॉर्म बोलना है यार, एडवांस में चलो पहले jisho form, masu form, that's it. Homework करके आना, लिस्ट बना लेना अपनी कॉपी पे, नहीं बनाओगे तो मेरे इस वीडियो का कोई फ़ायदा नहीं है आपको, कोई फ़ायदा नहीं है। एक लिस्ट बना लो, तीन चार पेज काम काम करना पड़ेगा, सिर्फ तीन चार पेज, उससे ज़्यादा काम नहीं दूंगा, ठीक है। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा।